हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, R R B N T P C result and C B T two exam date update. N T P C C B T two फरवरी में होना मुश्किल। जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल सही थंबनेल आप देख रहे हैं, N T P C C B T two फरवरी में होना मुश्किल। जब से मैं ग्रुप डी एग्ज़ाम पर वीडियो बनाया था, मैं बोला था कि ग्रुप डी एग्ज़ाम तेईस फरवरी से नहीं होगा, तब से आप लोग बार बार कमेंट करके पूछने लगे कि ऐसा ही वीडियो आप मतलब सी बी टी टू पर भी बनाइए, उसमें भी बताइए क्या चांसेस है, क्या कंफर्मेशन है। तो मैं आपसे बोला था जब तक कंफर्म नहीं हो जाता तब तक मैं सी बी टी टू पर वीडियो नहीं बना सकता हूं, क्योंकि ग्रुप डी का कंफर्म था कि वो नहीं होगा, मैं आपको पहले ही बता दिया था। ठीक है, सी बी टी टू का अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया था, इसलिए मैं वीडियो नहीं बनाया था। फिर उसी बीच क्या हुआ, group D exam conducting agency को लेकर तमाम अफवाहें फैली, तो मैंने सब दिखाया। ठीक है, दो दो ईमेल रिप्लाईज अब तक वायरल हो चुके हैं जहाँ तक मैं जानता हूँ, उसके अलावा तीसरा भी हो सकता है, मुझे नहीं मालूम अभी तक इन्फॉर्मेशन है। पहला हुआ, मैंने उसकी कमियां दिखाई, मैंने दिखाया कैसे मिस्टेक्स हुए हैं। फ्रेंड्स, सीधी सी बात ये होता है, जब कोई भी गलत काम करता है तो कुछ ना कुछ प्रूफ जरूर छोड़ देता है। तो पहला रिप्लाई मैंने दिखाया था ये मिस्टेक था, फिर दूसरा रिप्लाई में वो गलती सुधारने का प्रयास किया गया, कुछ नई गलतियाँ देखने को मिल गई। यानी कि फाइनली दोनों रिप्लाईज जो थे वो ई सी ए को लेकर के दोनों बिल्कुल फेक हैं, आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहें। ठीक है, रेलवे कभी ऐसे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता है, ऐसे आर टी आई रिप्लाई नहीं देता है। आप लोग इन सब चक्कर में ना पड़े, आप लोग केवल अपने एग्जाम पर फोकस करें। ठीक है, मैं बार बार आपसे कहता हूं कि ये सब फालतू लोग हैं, ये लोग केवल कोर्स बेचने का कुछ भी कर सकते हैं, बस यही कहूंगा। कोई एक बंदा है ऐसा फैला रहा है, फिर वो पूरा यूट्यूब पर वायरल हो जा रहा है, जिसे लिखने तक नहीं आ रहा, चाहे हिंदी लिखना हो इंग्लिश लिखना हो। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में खुद बताइए कौन ऐसा थंबनेल वगैरह बनाता है जिसमें हिंदी भी सही से नहीं लिख पाता है, फिर इंग्लिश भी सही से नहीं लिख पाता है। मतलब थंबनेल में ही अपना एरर होता है, कुछ भी लिखता है वो, मतलब उसमें ग्रामेटिकल एरर दिख जाता है। जैसे कि कहीं कहीं मान लीजिए कि लिखना है कि की तो उसको लिख दिए की, मतलब होता है ना दोनों में डिफरेंस होता है, बताया कि तो उसको लिख दिया बताया की, ऐसे हो गया। तो ऐसे बहुत एरर होते हैं, लोग हिंदी में भी लिखते हैं तो भी, इंग्लिश में भी लिखते हैं तो भी, ठीक है। और का और बहुत से मतलब एग्जाम्पल्स हैं, तो आप बता सकते हैं कौन यूट्यूबर ऐसे फेक थंबनेल बनाता है, मतलब ऐसा थंबनेल जिसमें मतलब कि ग्रामेटिकल एरर होते हैं, तो वही हो सकता है वो टाइप किया हो और वहाँ भी ग्रामेटिकल एरर उसका सामने आ गया, ग्रामेटिकल एरर वहाँ भी सामने आ गया हो। ठीक है, तो ऐसे बहुत से फेक यूट्यूबर्स हैं जो फेक अफवाह फैलाते रहते हैं, लेकिन हमें उनसे मतलब नहीं, हमें अपने काम से मतलब है, आप केवल अपने प्रिपरेशन पर मतलब है, प्रिपरेशन करते रहिए। ग्रुप डी एग्जाम तो लगभग मैं बता ही दिया था, कंफर्म हो चुका था कि वो पोस्टपोन हो जाएगा, उसमें कोई डाउट नहीं है। अब यहाँ सीबीटी टू की हम बात करें, सीबीटी टू भी फरवरी में होना मुश्किल लग रहा है, ये भी बिल्कुल सच बात है। ठीक है, कैसे कह रहा हूँ ये देख लीजिए, ये देखिए, Omicron variant live updates, India's daily COVID nineteen cases rise by fifty eight thousand ninety seven, five hundred thirty four death reported in last twenty four hours. यानी कि एक दिन में अंठावन हज़ार संतानवे केस मिले हैं और पाँच चौंतीस डेथ्स मिले केवल केवल एक दिन में, केवल चौबीस घंटे में। और अभी एक दिन पहले तक शायद ये केसेस था थर्टी फाइव थाउजेंड कुछ था ऐसा। ठीक है, मतलब कि लगभग डेढ़ गुना की स्पीड से बढ़ रहा है, कह सकते हैं दो गुना भी हो सकता है कुछ दिन में।
और बताया ये जा रहा है कि जनवरी में लास्ट में पीक पे जा सकता है। तो कैसे एग्जाम्स होंगे आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए। अभी मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा पूरा, बिना प्रूफ में कोई बात नहीं करता हूं। मैं पहले ही बोला था जब ग्रुप डी एग्जाम लेकर प्रूफ मिला तभी मैं आपको बताया ग्रुप डी एग्जाम नहीं हो पाएगा। अब मुझे एनटीपीसी सीबीटी को लेकर के प्रूफ मिला है तो मैं उस पर वीडियो लेकर के आया हूँ कि अब ये भी एग्जाम नहीं हो पाएगा, अब ये भी एग्जाम मतलब मुश्किल है। ठीक है, क्या लिखा हुआ है, India saw a single day rise of fifty eight thousand ninety seven new corona virus infections, the highest in around one hundred ninety nine days. यानी कि ऑलमोस्ट कह रहा सेवन मंथ में पहली बार इतना हाई देखने को मिला है वन डे मतलब इतने केसेस। ठीक है, तो taking the country's total tally of cases to three crore fifty lakhs eighteen thousand three fifty eight while the active cases were recorded above two lakh after around eighty one days. यानी कि जो एक्टिव केसेस हैं वो भी दो लाख से ऊपर हो गए, ये भी इक्यासी डेज़ के बाद हुए, इक्यासी दिन के बाद हुए, यानी ये भी लगभग तीन महीने के बाद हुए। ठीक है, according to the data updated at eight A M, आज सुबह आठ बजे का जो डेटा मिला उसके according a total of two thousand one thirty five cases of Omicron variant of corona virus have been detected across twenty four states and U Ts so far, out of which eight hundred twenty eight have recovered or migrated according to the Union Health Ministry data updated on Wednesday. कह रहा है कि आ, मतलब कि टोटल जो है two thousand one thirty five cases जो ओमिक्रॉन वेरिएंट के मिले हैं, ठीक है, टोटल चौबीस स्टेट या यूटीज़ में जो भी है, ठीक है, और उसके साथ साथ जिसमें से क्या है एट हंड्रेड ट्वेंटी एट जो आठ सौ अट्ठाईस जो है रिकवर हो चुके हैं या फिर माइग्रेट हो चुके हैं। यानी कि आप समझ सकते हैं कि कितना तेज़ी से ये बढ़ रहा है। अभी एक हफ्ते पहले तक क्या था, सात हज़ार आठ हज़ार केसेस देखने को मिल रहे थे, अभी डायरेक्टली पचास हज़ार साठ हज़ार पहुंच गया है। कल हमें लगता है कल न्यूज़ में आएगा अस्सी हज़ार ये पहुंच चुका है, क्योंकि जितनी तेज़ी से बढ़ रहा है ना फ्रेंड्स, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं, इसका कोई लिमिट नहीं। आप समझ सकते हैं कितनी तेज़ी से अचानक ये बढ़ रहा है। अब आगे देखिए इसमें थोड़ा सा डिटेल में, five hundred ninety-four positive cases have been reported in the state in the last twenty-four hours. Number of active cases stands at fifteen forty-four. We have decided to impose a fine of rupees two hundred for those not wearing face mask in public places. Madhya Pradesh Medical Education Minister Vishwas Sarang. तो वहाँ पे मतलब फ़ाइन लगा दिया गया दो सौ रुपये का, जो लोग भी मतलब कि मास्क नहीं वियर करेंगे मध्य प्रदेश में उनके लिए, क्योंकि एक्टिव केसेस बहुत ज़्यादा वहाँ पे हो गए हैं, फिफ्टीन हंड्रेड फोर्टी फोर हो गए हैं। ठीक, आगे क्या लिखा हुआ है, the number of people who have recuperated from the disease surged to three uh, crore forty-three lakh twenty-one thousand eight hundred three while the case fatality rate was recorded at one point three eight percent. यानी देख लीजिए टोटल इतने मतलब कि रिकूपरेट हो चुके हैं और फैटिलिटी रेट देख लीजिए, फैटिलिटी रेट कितना one point three eight percent, ये भी धीरे बढ़ते जा रहा है। तो फ्रेंड्स आप लोग अभी भी अगर अलर्ट नहीं होते हैं तो फिर बहुत नुकसान हो सकता है। आप लोग घर में रहिए, ठीक है, सही से रहिए। The daily positive rate was recorded at four point one eight percent while weekly positive rate was recorded at two point six zero. यानी वीकली अब अगर अभी देखें टू पॉइंट सिक्स या डेली फोर पॉइंट वन एट हो चुका है, इतना ज़्यादा छलांग लगा लिया है। वीकली मतलब एवरेज वन वीक का, और देखिए यहाँ पे मतलब कितना डिफरेंस आ गया, यानी उससे पहले क्या वन के आसपास रहा होगा रेट। ठीक है, according to health ministry. India administered more than ninety six lakh COVID vaccine doses in the last twenty four hours, taking the total coverage over one forty seven point seven two crore, Union Health Ministry. तो फ्रेंड्स यहाँ पे मतलब कि वैक्सीनेशन भी बहुत तेज़ी से चल रहा है, लेकिन फिर भी बीमारी बढ़ते जा रही है, उस पर कोई रोक नहीं लग पा रहा है। यहाँ पे देखिए, Omicron numbers in India likely to be similar as in Delta wave may peak in January, expert. क्या जो ओमिक्रॉन नंबर्स है इंडिया में वो हो सकता है डेल्टा वेव की तरह, यानी सेकंड वेव जैसे आया था उसके बराबर हो सकता है, और हो सकता है जनवरी में ही पीक पर चला जाए। तो जब जनवरी में ही पीक पर चला जाएगा तो फ्रेंड्स कहाँ से आपके एग्जाम्स हो पाएंगे, कहाँ से क्या हो पाएंगे, ठीक है। Omicron cases in India, the number of Omicron infections in India could peak late in January or early in February, said Doctor Christopher Murray, director of the Institute for Health Metrics and Evaluation, यानी I H M E के डायरेक्टर जो हैं क्रिस्टोफर मुरे बोल रहे हैं कि जनवरी के लास्ट में या फिर फरवरी के स्टार्टिंग में जो है ओमिक्रॉन केसेस पीक पर जा सकते हैं, यानी कि वही दो लाख तीन लाख डेली केसेस आ सकते हैं। और आपका एग्जाम भी चौदह से अठारह फरवरी के बीच है, तो आप उसी से अंदाज़ा लगा लीजिए आपका एग्जाम हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि N T P C C B T two फरवरी में होना मुश्किल, यानी कि ऑलमोस्ट ना ही कह सकते हैं, बट फिर भी आपको अपना प्रिपरेशन नहीं छोड़ना चाहिए। और अगर रिजल्ट की बात करें फ्रेंड्स, तो मैं बार बार कह रहा हूं आपको कि अगर रिजल्ट देने से पहले लोग कंफर्म कर देते हैं कि एग्जाम पोस्टपोन करना है तो रिजल्ट भी रोक सकते हैं, अदरवाइज रिजल्ट लोग बहुत जल्द देने वाले हैं, क्योंकि रिजल्ट जो हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर हो चुका है, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। तो अब इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए। उम्मीद है आपका रिजल्ट है तीन से चार दिन में आ सकता है या फिर उससे थोड़ा लेट भी हो सकता है, मैक्सिमम पंद्रह तक तो आना ही आना, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन एग्जाम में पूरा डाउट है फ्रेंड्स कि हो पाएगा, यानी कि एग्जाम होना अपने टाइम पर बिल्कुल मुश्किल है, ठीक। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, रिपोर्ट्स कह रहे हैं। और भी बहुत से एग्जाम्स पोस्टपोन हुए, मैं बाद में अपडेट दे दूँ कौन कौन से एग्जाम पोस्टपोन हुए और कौन कौन से एग्जाम पोस्टपोन होने वाले इससे पहले भी, वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। यानी कि बहुत से एग्जाम्स जो है पोस्टपोन होने वाले हैं जो इससे पहले पढ़ेंगे, इससे और आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा, ठीक है। अभी हरियाणा एस एस सी का एग्जाम पोस्टपोन हुआ है और महाराष्ट्र पी एस सी तो हुआ ही था, तो आप देखते रहिए क्या क्या होता है। लोग जैसे ऑफिशियल नोटिस में ये नहीं लिखते कोविड हुआ, वो बस बोल देते हैं अनअवॉइडेबल रीजन, ये ये रीजन वो रीजन भी लिखते हैं, बट रीजन क्या है वो कोविड का ही सब कोई जान रहा है, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये भी बात समझ में आ गई होगी, ये क्लियर हो गया होगा कि मतलब फरवरी में एग्जाम होना मुश्किल है, बट डायरेक्टली मना भी नहीं कर सकते हैं कि एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि फ्यूचर है, फ्यूचर कोई नहीं जानता है। तो मैं वन परसेंट हमेशा फ्यूचर पर छोड़ देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।